तो मिल रहे हैं एक और नई रेसिपी के साथ। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही टेस्टी, हेल्दी और यमी सा custard cake. और ये हम मैदे से नहीं बनाएंगे, सूजी से बनाएंगे, जो पूरी तरह से हेल्दी होगा और बहुत ही यमी बनेगा। इतना सॉफ्ट होगा, आप फटाफट से घर पे बना सकते हैं बच्चों के लिए। और इतने आसान तरीके से बनाएंगे कि कोई भी मुश्किल नहीं होगी। और सबसे बड़ी बात, हम इसे अवन में नहीं बनाएंगे, कढ़ाई में बनाएंगे। तो देखिए आपको दिखा रही हूँ कितना सॉफ्ट और यमी है, कितना जालीदार केक बना है। रेसिपी को पूरा देखिएगा तभी आपको पता चलेगा कैसे बनाया। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। इसके लिए देखिए हमें सबसे पहले एक बाउल में आधा कप पिसी हुई शुगर चाहिए, शुगर पाउडर चाहिए। तो यहाँ पे देखिए आधा कप लिया है हमने शुगर पाउडर और ए आधा कप ले रही हूँ मैं ऑयल का। बस सरसों का तेल ना लें, कोई भी cooking ऑयल ले लें। तो लीजिए इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, अच्छी तरह से मिला ले, बिल्कुल ऐसे मिक्स हो जाना चाहिए। ये बहुत ही आसान से तरीके से बनेगा, बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो लीजिए शुगर पाउडर और ऑयल अच्छी तरह से मिक्स हो गया, बिल्कुल एक क्रीम की तरह। तो यहीं पे हम इसमें ऐड कर रहे हैं आधा कप दूध। आपने जो ये दूध लेना है ये ना तो गर्म हो और ना ठंडा, नॉर्मल टेम्परेचर पर हो। तो लीजिए दूध भी हमने इसमें मिक्स कर लिया अच्छी तरह से। तो यहाँ पे ले रही हूँ एक कप सूजी। अगर सूजी मोटी है तो उसे आप पीस लें। तो लीजिए एक कप सूजी ली है हमने और उसमें हम डाल रहे हैं आधा कप, आधा कप या वन फोर्थ कप आप इसमें डाल दें कस्टर्ड पाउडर। यहाँ पे मैंने वैनिला कस्टर्ड पाउडर डाला है। तो यहाँ पे एक छोटी चम्मच लिया है बेकिंग पाउडर और आधी छोटी चम्मच लिया है बेकिंग सोडा। ये सब डाल के हम अच्छे से इस छलनी में से इसको मिक्स करते हुए छान लेंगे। तो जैसे हम छानेंगे तो सारी चीज़ अच्छे से मिक्स हो जाएंगी। देखिए यहाँ पे अगर आपके पास कस्टर्ड पाउडर ना हो तो आप इसकी जगह पे वैनिला एसेंस भी डाल सकते हैं। मैंने इसलिए नहीं डाला क्योंकि कस्टर्ड पाउडर हमारा वैनिला फ्लेवर था। तो लीजिए इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल ऐसा घोल रेडी हो जाना चाहिए। ये सूजी से बना रहे हैं तो बहुत ही हेल्दी और टेस्टी होगा। तो लीजिए हमारा जो बैटर है ये बिल्कुल रेडी है केक का। तो यहाँ पे हम एक बर्तन लेंगे, आपके पास केक टिन हो तो वो ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ऑयल लिया है, उसके साथ इसको अच्छे से ग्रीस कर लिया है। तो इसमें मैं डाल दूंगी एक चम्मच मैदा और इसे हम सारे इस बाउल में अच्छे से फैला लेंगे। सारे किनारों पे अच्छी तरह से ये मैदा डस्ट कर लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पे बटर पेपर भी लगा सकते हैं। तो ये ली है मैंने एक कढ़ाई और इसमें मैं यहाँ पे डाल रही हूँ रेती। बिल्कुल आराम से सबको पता होगा। आप चाहे तो इसकी जगह पे नमक भी डाल सकते हैं। तो लीजिए ये रेती हमने इसके अंदर डाल ली है और इसे ढक के हम गर्म होने के लिए रख देंगे, क्योंकि उसे पहले प्री हीट करना पड़ता है। तो चलिए यहाँ पे जो हमने बर्तन मैदा लगा के तैयार किया था केक बनाने के लिए, उसमें हम वो बैटर डाल देंगे केक वाला।
और उसके ऊपर से मैं डाल दूँगी ये ड्राई नट्स। मैंने इसमें लिए हैं काजू, बारीक कटे हुए बादाम और पिस्ता। आप यहाँ पे चेरी भी डाल सकते हैं। तो मैंने ये सारे ड्राई नट्स इसमें डाल दिए हैं, अच्छे से ऊपर से स्प्रिंकल करते। और अब ये बिल्कुल रेडी है कढ़ाई के अंदर जाने के लिए। तो लीजिए इसके अंदर मैं एक स्टैंड रख दूंगी इस तरह का। अगर बाई चांस स्टैंड कई बार नहीं होता तो आप उसकी जगह पे कोई कटोरी या प्लेट उल्टी करके रख सकते हैं। उसके ऊपर हम रख देंगे ये हमारा केक और इसे कवर कर देंगे। अब आप इसे लगभग 40 से 45 मिनट के लिए खोल के मत देखिएगा। तो लीजिए यहाँ पे 45 मिनट हो गए हैं। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा ये 5-7 मिनट और लगेंगे, तो मैं इसको ढक के फिर छोड़ दूंगी। ऊपर से अच्छे से सिक गया है, थोड़ा सा 5 मिनट के अंदर से कमी है। तो लीजिए मैंने 10 मिनट के बाद इसको खोल के फिर से निकाला और इसे 1 घंटे के लिए ठंडा करने के लिए छोड़ दिया, क्योंकि अगर हम गरम-गरम निकालेंगे तो ये नीचे से टूट सकता है। तो आप जब भी इस, इसको निकाल दें, पूरा 50 मिनट के बाद मैंने इसको निकाला और फिर 1 घंटे के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ दिया। तो ठंडा हो करके निकालेंगे तो बिल्कुल आसानी से निकल जाएगा बिना टूटे। तो लीजिए देखिए कितना टेस्टी और यमी सा अंदर से हमारा केक निकलेगा। देखिए बिल्कुल वैसा रेडी हुआ है जैसा अवन में बनाते हैं। कितना बढ़िया से ऊपर बेक हो गया, नीचे से बेक हुआ है ये। तो अभी मैं आपको दिखा रही हूँ इसकी साइड चेंज करके, पूरी तरह से हेल्दी है, ऊपर से पूरे ड्राई नट्स डाले हुए हैं। देखिए बच्चों को बिल्कुल आराम से आप घर पे बना के दे सकते हैं, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है, ना हमने ओवन का यूज़ किया, कढ़ाई में बिल्कुल आराम से बनाइए। और 1 घंटे में हमारा टेस्टी और हेल्दी सा केक बन के बिल्कुल रेडी है, बच्चे भी खुश हो जाएंगे। तो देखिए कितना सॉफ्ट है ये। तो आप चाहे तो इसके इस तरह से पीसेस भी कट कर सकते हैं या इसको स्लाइस में कट कर सकते हैं। तो अभी मैं फ़िलहाल आपको काट करके दिखा रही हूँ एक पीस। देखिए इसको आप लंबी स्लाइस में भी कट कर सकते हैं और जैसे पीसेस में कट करना हो वैसे भी कर सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को subscribe करना ना भूलिएगा। जो फ्रेंड्स चैनल पे नए आए वो चैनल को subscribe जरूर कर दे। तो देखिए कितने आराम से कट रहा है, कितना सॉफ्ट केक बन के रेडी हुआ है, अच्छी तरह से बेक हो गया है अंदर से। देखिए कितना जालीदार है और कितना फ्लफी है, कितना सॉफ्ट है, आप देख पा रहे हैं। इस तरीके से बना के देखिए घर पे बिल्कुल आसानी से बन जाएगा। अब केक बनाना भी हमारे लिए मुश्किल नहीं रहा है। तो लीजिए अभी मैं आपको दिखा रही हूँ, देखिए तोड़ के कितना सॉफ्ट है ये, कितना जालीदार है।
तो लीजिए आप भी इस तरह की रेसिपी ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही टेस्टी बनेगी, बच्चों को बहुत पसंद आएगी। और बाहर के केक से अच्छा है कि हम घर पे बच्चों को अच्छा सा टेस्टी और हेल्दी बना के दें तो बहुत बढ़िया रहेगा। अगर रेसिपी अच्छी लगे वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को subscribe कर दीजिएगा। साथ में दिए बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि रोज़ आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए और आप उसे देख पाएँ। रेसिपी अच्छी लगे कमेंट करके बताइएगा। तो कल फिर मिलेंगे किसी और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।